Hello everyone, welcome to my channel simply designing. आज की वीडियो में मैं आपको ट्राउज़र के साइड में पॉकेट लगाना सिखाऊंगी, जो कि बहुत ही इजी है और एकदम सरल तरीके से कोई भी इसे लगा सकता है। इसके लिए सबसे पहले मैंने अपने ट्राउज़र की कटिंग कर ली है। तो ये मेरे ट्राउज़र का फ्रंट पार्ट है और ये मेरे ट्राउज़र के बैक पार्ट्स हैं। और इसकी साइड में सिलाई लगाने से पहले हम फ्रंट में इसकी पॉकेट को यहाँ पर लगाएंगे। अब अपनी पॉकेट को लगाने के लिए मैंने ये फैब्रिक ले लिया है। ये जो मेरा फैब्रिक है कहीं से स्टिच नहीं है, नहीं से कहीं से जुड़ा हुआ है, ये हमारा डबल फोल्ड है। इसकी लंबाई मैंने ली है ग्यारह इंच और इसकी चौड़ाई ली है मैंने साढ़े पाँच इंच। इसकी लंबाई और चौड़ाई आप अपने मुताबिक भी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर आपको लंबी पॉकेट चाहिए तो आप इसे नीचे से और बढ़ा सकते हैं। अब इसकी स्टार्टिंग से हम दो इंच पर हम मार्क करेंगे और साइड से एक कर्व देकर हम इसमें मार्किंग करेंगे और इसके बाद हम इसको यहाँ से कट कर देंगे। देखिए मैंने कट कर लिया है। अब पॉकेट लगाने के लिए हम इसमें मार्किंग देंगे, ऊपर डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और हम अपना हैंड डालने के लिए इसमें छः इंच पर मार्किंग लगाएंगे। ये हमारी पॉकेट की ओपन साइड्स रहेगी। अब इसके बाद हम अपनी जो हमने फ्रंट पार्ट था उसको लेंगे और यहाँ पर पॉकेट लगाएंगे और ये हमारी साइड में है क्रॉच एरिया। अब इस एरिया पे पॉकेट लगाने के लिए ये देखिए यहाँ से हम इलास्टिक लगाएंगे, वहाँ से हम इसको ऊपर से रखेंगे अपनी पॉकेट को। ये देखिए हमने इसके जो हैंड पे हमने निशान लगाया था छः इंच का, वहाँ पे हम एक दो मार्क और लगा देंगे नीचे पॉकेट नीचे। अब इसका हम अपनी ट्राउज़र का फर्स्ट पार्ट उठाएंगे। ये आपको ध्यान रखना है कि पॉकेट में हमें वहीं लगानी है जो हमारा फर्स्ट पार्ट होगा, जहां हमारी पॉकेट आएगी फ्रंट में। ये देखिए इस तरीके से पीछे की साइड हम फ्रंट साइड में अपनी पॉकेट को रखेंगे और उल्टी तरफ से जहां हमने हाथ की मार्किंग की थी छः इंच पर, वहाँ पे हम इसमें थोड़े कट लगा देंगे दो दो पॉइंट का। ये देखिए अभी मैं थोड़ा कट लगा रही हूँ दो पॉइंट का। और इसके बाद हम देखिए यहाँ से पकड़कर और नीचे जहाँ हमने मार्किंग की थी वहाँ पर इसे पक्का करते हुए डबल स्टिच देते हुए कॉर्नर से कॉर्नर तक मिला देंगे। देखिए ये हमने सिलाई इसको नीचे तक लेके जाएंगे और बस उसी पार्ट तक हम इसको सिलाई लगाएंगे और यहाँ भी पक्का कर देंगे।
अब यहाँ पर थोड़ा सा मार्क दीजिए जहाँ तक हमारी सिलाई आई है। सिलाई हमें ज़्यादा अंदर तक नहीं लगानी है, सिर्फ दो दो पॉइंट तक ही लगानी है। इसके बाद आप इसे उल्टा करके इसको प्रेस करके सीधा कर लीजिए और इसके बाद इसे घुमाकर अंदर की साइड पलटने के बाद हम इसके फ्रंट पर एक स्क्वायर बनाकर इसमें यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे, टॉप सिलाई। और इसकी जो हमने इस पार्ट्स में कट लगाया था वो हमारा बाहर की तरफ रहेगा और स्टिचिंग पार्ट पर ही हमें सिर्फ सिलाई लगानी है। यहाँ से देखिए मैंने पक्का कर लिया डबल करके। अब हम सिलाई को घुमाएंगे और ऊपर सीधा ले जाकर जहाँ से हमने सिलाई ख़त्म की थी उसी पार्ट पर फिर दोबारा से हमें मोड़कर पक्का करना है। ये देखिए इस तरीके से। ये हमारा जो सिलाई है ये आगे की हमारी पॉकेट की फिनिशिंग कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद ये देखिए हमारा फ्रंट पार्ट रेडी हो गया। अब इसके पीछे हम ये देखिए ये इस तरीके से आएगा। अब इसके दूसरे पार्ट को हम उठाकर इसके ऊपर रखेंगे और इसको पलटने के बाद ये देखिए ये पीछे की तरफ से इस तरह से हम ऊपर से सिलाई लेकर इसको एल शेप में सिलाई लगाएंगे और ये सिलाई सारी हमारी अंदर की तरफ जाएगी। ये देखिए इसको घुमाकर मैंने सिलाई लगा दिया है और इसको अब हम ये देखिए इस तरीके से अब हम इसको पलट देंगे। अब कोना निकालने के लिए आप कैंची की नोक की सहायता से इसके कोने को बाहर निकाल लीजिए या पेचकस की सहायता से भी आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। बस ये मेरा स्क्वायर बन गया, ये मेरी पॉकेट अंदर से रेडी हो गई है। अब इसके पीछे के पार्ट को हम उठाकर नीचे की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। बट ध्यान रहे कि ये जो हमारी पॉकेट अंदर से हमने खुली रखी है, यहाँ से सिलाई नीचे का पार्ट दबना रही है, आपको पॉकेट के बिल्कुल भी ओपन पार्ट को नहीं दबाना है। बस ध्यान यही रखें आप, बस सिलाई को लगाते जाएं। कि देखिए जहाँ पे हमारा कॉर्नर आएगा वहाँ पे हमें डबल सिलाई लगा के पक्का करना है ताकि हैंड वगैरह डालने के बाद हमारी सिलाई वहाँ से कभी या वॉश करने पर हमारी सिलाई उधड़े ना। ये देखिए इसको पूरे कपड़े को हम स्टिच कर लेंगे। ये देखिए जहाँ पे हमारा हैंड था वहाँ पे हमने फिर दोबारा से डबल सिलाई लगा ली है और बस इसी तरीके से आप नीचे तक इस सिलाई को कंप्लीट कर लें।
देखिए हमने अपनी पूरी सिलाई कंप्लीट कर ली है। ये हमारी पॉकेट यहाँ पर लग चुकी है। अब ये देखिए अंदर भी कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी पॉकेट लग गई है ये। आप चाहें तो आप ऊपर से इसमें टॉप सिलाई लगा सकते हैं। बस इसका मार्जिन आप पीछे की तरफ करके इसमें से पॉकेट में सीधा स्ट्रेट सिलाई लगा लें। ये देखिए हमारी पॉकेट बिल्कुल इलास्टिक के बाद मैं दिखाती हूँ आपको, मेरी प्राउड ट्राउज़र बिल्कुल तैयार हो गई है और इसमें हमारी पॉकेट भी इंसर्ट हो गई है। ये पॉकेट देखिए कितनी ईजिली इसमें हमारा हाथ जा रहा है। अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी video को लाइक करें, कमेंट करें प्लीज़। Thank you.